हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। इस वीडियो में हम हब्स, स्विचेस और राउटर्स में Collision domains और Broadcast domains के बारे में बात करेंगे। जैसा कि हम लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि Collision domain और broadcast domain Cisco CCNA exam का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत सारे क्वेश्चन इन्हीं के ऊपर बेस्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं Collision domain से, लेकिन उससे पहले Collision domain के बारे में कुछ पॉइंट्स को जान लें। हब्स के केसेस में हब्स के सभी पोर्ट्स सेम Collision domain में होते हैं, यानी कि इसके साथ कनेक्टेड डिवाइसेस के डेटा में कभी भी Collision हो सकता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये शेयर्ड मीडिया को यूज करते हैं, जबकि ब्रिजेस, स्विचेस और राउटर्स के केस में इन सभी डिवाइसेस के सभी पोर्ट्स अलग-अलग Collision डोमेन्स में होते हैं। यानी कि अगर Switch 8 पोर्ट्स का है तो उसके 8 सेपरेट Collision डोमेन्स होंगे। चलिए इसे हम एक पिक्चर में समझते हैं। तो हब्स के केस में हब्स के सभी पोर्ट सेम Collision domain में हैं और ये शेयर्ड मीडिया को यूज करते हैं और इनमें कभी भी Collision आपस में हो सकता है। इसे दूर करने के लिए एथरनेट में CSMA/CD टेक्निक को यूज किया जाता है, लेकिन फिर भी रिपीटर्स और हब्स के साथ कनेक्टेड डिवाइसेस में आपस में Collision होता रहता है। इसके साथ साथ Switch के सभी पोर्ट्स अलग-अलग Collision डोमेन्स में होते हैं, यानी कि सेपरेट Collision डोमेन्स में, और इनमें Collision होने की संभावना नहीं रहती है। यानी कि अगर हमारा Switch 24 पोर्ट Switch है तो उसके सभी 24 के 24 पोर्ट्स अलग-अलग Collision domain में होंगे। जैसे कि हमने अपने पिक्चर में Switch के साथ तीन डिवाइसेस को कनेक्टेड दिखाया है, जैसे कि एक हब और दो पीसी, और ये तीनों के तीनों डिवाइसेस अलग-अलग Collision डोमेन्स में होंगे। आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, हब का अपना एक Collision domain है, उसके सभी डिवाइसेस एक ही Collision domain में है, लेकिन जब वो Switch से कनेक्ट होगा तो क्योंकि Switch का हर एक पोर्ट एक सेपरेट Collision domain है, तो ये Switch के दूसरे कनेक्टेड डिवाइसेस से डिफरेंट Collision डोमेन्स में होगा और इन कनेक्टेड डिवाइसेस, चाहे वो पीसीज हों, इनमें कोई Collision नहीं हो सकता। ध्यान दीजिए, ये बात मैं Switch के केस में कह रहा हूँ। हब के साथ कनेक्टेड सभी डिवाइसेस में आपस में अभी भी Collision हो सकता है। इसी तरीके से राउटर्स के केस में Router के सभी इंटरफेसेस सेपरेट Collision domain को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस केस में Router के तीन इंटरफेसेस हैं, एक Switch के साथ कनेक्टेड और दो मान लीजिए पीसीस के साथ कनेक्टेड, या ये भी स्विचेस के साथ या दूसरे Router के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये सभी के सभी इंटरफेसेस एक सेपरेट Collision domain की तरह एक्ट करते हैं।
इसके बाद चलिए डिस्कस करते हैं Broadcast domain को। Broadcast domain के केस में हब्स और स्विचेस में सभी के सभी पोर्ट सेम Broadcast domain में होते हैं, जबकि Router के केस में Router के सभी इंटरफेसेस या पोर्ट्स सेपरेट या डिफरेंट Broadcast domain में होते हैं। इसका मतलब स्विचेस या हब्स के साथ कनेक्टेड डिवाइसेस में से अगर कोई भी Broadcast मैसेज सेंड करे तो वो हब और Switch के साथ कनेक्टेड बाकी सभी डिवाइसेस को रिसीव होता है। इसमें एक एक्सेप्शन है जिसे अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो वीलैंस के केस में है। लेकिन अभी आप इतना जानिए कि हब्स और स्विचेस के सभी पोर्ट्स सेम Broadcast domain में होते हैं और जबकि Router के सभी इंटरफेसेस या पोर्ट्स अलग-अलग Broadcast domain में होते हैं। चलिए इसे भी हम एक पिक्चर से समझते हैं। मान लीजिए हमारे एनवायरनमेंट में एक हब और एक Switch लगा हुआ है और इनके साथ कुछ डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, कुछ पीसीज या कोई भी networking डिवाइसेस हो सकती हैं। ये सभी के सभी एक सिंगल Broadcast domain में होंगे, यानी कि इनमें से कोई भी पीसी जब भी कोई Broadcast सेंड करेगा तो वो Broadcast इस Broadcast domain के बाकी सभी डिवाइसेस तक पहुंच जाएगा। जबकि अगर हम इस Network को Router के साथ कनेक्ट करें तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया है कि Router के सभी पोर्ट्स डिफरेंट Broadcast domain में होते हैं, तो जितने Router के इंटरफेसेस होंगे वो एक सेपरेट Broadcast domain की तरह एक्ट करेंगे। तो इस केस में हमारे पास तीन Broadcast डोमेन्स हैं। चलिए जो अभी तक हमने पढ़ा उसको हम डिस्कस करते हैं। हब्स और रिपीटर्स के सभी पोर्ट्स एक सिंगल Collision domain में होते हैं, जबकि ब्रिजेस, स्विचेस और राउटर्स के सभी पोर्ट्स अलग-अलग Collision domain में होते हैं। तो आपके सामने जो पिक्चर है उसमें हमारे पास सिक्स Collision डोमेन्स हैं। इसी तरीके से Broadcast domain के केस में हब्स और स्विचेस के पोर्ट्स एक सेम Broadcast domain में होते हैं, जबकि Router के सभी इंटरफेसेस या पोर्ट्स सेपरेट Broadcast domain में होते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास हब और स्विचेस का, जो कि आपस में कनेक्टेड है, एक सिंगल Broadcast domain है, जबकि Router के दो दूसरे इंटरफेसेस अलग-अलग Broadcast domain में हैं। यानी कि टोटल हमारे पास इस सिनेरियो में तीन Broadcast domain है। क्वेश्चन टाइम, चलिए आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि Router के सभी पोर्ट्स या interfaces option A same broadcast domain में होते हैं या फिर option B different broadcast domain में होते हैं। आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें और नए वीडियोस की इंफॉर्मेशन अपने मेल बॉक्स में पाने के लिए चैनल पे सब्सक्राइब करें। तो इस वीडियो में हमने हब, स्विचेस और राउटर्स में Collision domain और Broadcast domain को डिस्कस किया। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.